नमस्ते बच्चों, स्वागत है आपका आपकी अपनी हिंदी की कक्षा में तरंग हिंदी पाठ्य पुस्तक बाई ब्रेन रूट सीरीज से हम करने वाले हैं पाठ संख्या 3 और पाठ संख्या 3 का शीर्षक है उपहार सबको अच्छे लगते हैं उपहार चित्र पर आधारित गतिविदी अरे वा ये तो एक जनम दिन का यहाँपर दृश्य है बच्चो उप्युक चित्र एक बच्चे के जनम दिन का है सभी बच्चे चित्र में हस खिल खिला रही हैं बच्चों को बहुत सारे उपहार भी मिले हैं आपको भी अपने जन्म दिन के अवसर पर बहुत सारे उपहार मिलते होंगे आपको सबसे ज्यादा किसका उपहार पसंद आता है बच्चपन से आज तक आपको जितने भी उपहार मिले हैं उन सब की सूची बनाओ और यह भी बताओ कि उन उपहारों में से कितने उपहार आपके पास अभी तक हैं तो आपको क्या करना है? आपको आज तक जितने भी उपहार मिले हैं उन सब की आपको एक सूची बनानी है, एक लिस्ट बनानी है और आपको ये भी बताना है कि उन में से कितने उफार ऐसे हैं जो आपके पास अब तक हैं आपने संभाल रखे हैं चलिए आगे चलें अब हम करते हैं पाट में प्रवेश पाट में एक बच्चा जन्म दिन पर मिले उफार जो की एक पिंजरा है को लेकर उत्साहित है वह इस पिंजरे में चिडियों को कैद करके रखना चाहता है जबकि पशू या पक्षी मानव कोई भी हो किसी को भी कैद में रहना पसंद नहीं होता सभी स्वतंत्र रहना चाहते हैं आईए पाट के माध्यम से जानते हैं कि बच्चे ने उफार में मिले पिंजरे का क्या किया चले आगे चले आईए शुरू करते हैं उस दिन शेरोजा का जनम दिन था इस अफसर पर उसे धेर सारे उफार मिले पर एक उफार ऐसा था जो इन सबसे बेहत अलग और अनोखा था दरसल शेरोजा के चाचा जी ने उसे चडिया पकड़ने वाला एक पिंजरा दिया था मा मा देखो ना चाचा जी ने कितना सुन्दर उफार दिया है शेरोजा ने मा को पिंजरा दिखाते हुए कहा अरे यह खेलने की वस्तु नहीं है और चड़िया पकड़ कर तुम क्या करोगे माने तुरंत कहा मुझे चड़िया की अवास बहुत पसंद है बहुत मजा आये का जब वे मीठे मीठे सुरों में मुझे गाना सुनाएंगी हाँ उन्हें पिंजरे में यूही नहीं रखूंगा उनकी पूरी देखभाल भी करूंगा उन्हें दाना पानी दूंगा और रोजाना पिंजरे की सफाई भी करूंगा शेरोजा भाग कर गया और घर से कुछ दाने ले आया चाचा जी के सुझाए गए उपायों के अनुसार उसने घर के आंगन में पिंजरा रखकर उसमें दाने विखेर दिये और वहीं खड़ा हो गया वास्तम में वहें देखना चाहता था कि इस पिंजरे में चड़िया कैसे फस्ती है लेकिन शायद शेरोजा की उपस्तिती के कारण वहां कोई चड़िया नहीं आ रही थी शेरोजा को भूक लगी थी इसलिए वहें पिंजरे को वहीं छोड़ कर खाना खाने चला गया पिंजरे की दिवार पर चोच मार रही है और बाहर निकलने के लिए तड़प रही है उससे रहा नहीं गया इसलिए तुरंट पिंजरे को घर के अंदर ले आया मा देखो ना मैंने कितनी खुबसूरत चड़िया पकड़ी है शेरोजा ने खुशी से लगबक चीकते हुए कहा मेरे ख्याल से यह बुलबुल है जरा देखने दो इसकी धड़कन सही है या नहीं चड़िया को हाथ में लेकर मा ने कहा जरा सावधान रहना इसे परेशान मत करना कितना अच्छा होता यदि तुम इसे आजाद कर देते मा ने शेरोजा को राय दी नहीं मा मैं इसे पालूँगा अभी जाता हूँ और इसके लिए कुछ खाने पीने का प्रबंद करता हूँ शेरोजा ने यह कहते हुए चिडिया को पिंजरे में दुबारा रख दिया और जुट गया उसकी देखभाल में शेरोजा ने दो दिन तक लगातार उस नन्नी सी चिडिया की अच्छी देखभाल की लेकिन तीसरे दिन से जैसे चिडिया में उसकी दिलजस्पी कम हो गई पिंजरा बेहत गंदा हो चुका था उसमें रखा पानी भी गंदा हो चुका था देखो तुम चिडिया की देखभाल नहीं कर रहे हो अब भी समझ जाओ शेरोजा बहतर होगा तुम इसे आजाद कर दो मा ने पिंजरे की और इशारा करते हुए शेरोजा से कहा मा की बात पर ध्यान ना देते हुए शेरोजा ने पिंजरे की सफाई शुरू कर दी जिस समय वह सफाई कर रहा था उस समय वह नन्नी चडिया बुरी तरह फड़फडा रही थी शायद वह शेरोजा से बहुत डरी हुई थी पिंजरे की सफाई करने के बाद शेरोजा चडिया के लिए पानी लाने चला गया इस बीच वह पिंजरे का दर्वाजा बंद करना भूल गया माने जब देखा तो शेरुजा को अवाज दी शेरुजा पिंजरे का दर्वाजा बंद कर दो वरना चिडिया उड़ जाएकी उसे चोट भी पहुँच सकती है मा की आवाज सुनते ही शेरोजा भागा भागा आया और चिडिया को फिर से पिंज्रे में कैप्ट कर दिया अगले दिन उसने देखा कि चिडिया की सांसे तेज-तेज चल रही है और वह लगबक अद्वरी सी हो गई है शेरोजा उसे बार-बार देख रहा था उसे आभास हो चुका था की जरूर कुछ बुरा हुआ है मा, देखो ना चडिया को क्या हो गया है? मैं अब क्या करू? शेरोजा ने रोते हुए मा से पूछा अब कुछ नहीं हो सकता जो होना था वह हो चुका माने नाराजगी प्रकट की शेरोजा पूरे दिन पिंज्रे को लेकर बैठा रहा वह देख रहा था कि कैसे पेट के बल लेटी हुई चिडिया अपनी अंतिम सासे गिन रही है रात को जब वह सोने गया तब तक चिडिया की मौत हो चुकी थी सुबा होने पर शेरोजा ने देखा कि पिंज्रे में चिडिया पीठ के बल लेटी हुई है उसके दोनों पैर उपर की और है और एक दूसरे से लिप्टे हुए है यह शेरोजा के लिए एक बड़ा सद्मा है चिडिया की मौत ने उसे कई रातों तक सोने नहीं दिया वे नन्नी सी चिडिया ही दिखाई देती यह एक ऐसी घटना थी जो उस उपहार के कारण से ही घटी थी लेकिन शेरोजा को इससे एक सबक मिला कि आजादी हर जीव को कितनी प्यारी होती है शेरोजा के लिए यह सबक उस उपहार के मूल्य से कहीं ज्यादा मूल्यवान था और यह कहानी लिखी है लेव तालस्ताय ने और अब है इसमें कठिन शब जो आपको लिखने है अपनी पाठ्य पुस्तिका में उपहार, उत्साहित, पिंजरा, कैद, स्वतंत्र, माध्यम, अवसर, अनोखा, उपाय, उपस्थिती, सावधान, आजाद, प्रबंद, देखभाल, दिल्चस्प, फडफडाना, आभास, अंतिम, संघर्ष और मूल्यवान तो इन्हें आप लिखेंगे अपनी पाठ्य पुस्तिका में अब हैं यहाँ पर शब्दर्थ और इन्हें आप याद भी करेंगे और अपनी पाठ्य पुस्तिका में भी उतारेंगे अफसर का अर्थ है मौका, परेशान, बेचैनी, घबराना, उफार, तौफा, प्रबंध, इंतिजाम, अनोखा, अनूठा, अद्वीतिय, दिल्चस्पी, रुची, हित, पिंजरा, चिडिया, चूहा आदी पकड़ने वाला, छोटा सा बॉक्सनुमा, वस्तू फड़फडाना, तडपना, आभास, एहसास, महसूस, देखभाल, रख रखाव, नाराजगी, अप्रसन्नता, क्रोधी, उपाय, युक्ती, प्रकार, सद्मा, धक्का, दुख, संघश, लडाई, उपस्थिती, हाजरी, घटना, हाथसा, सावधान, सतर्क, मूल्यवान, कीम्ती, बहु मूल्य, अब शुरू होता है अभ्यास कारिय, बताओ क्या पढ़ा, शेरोजा को अनोखा उफार क्या मिला, पिंजरा, शेरोजा ने पिंजरा कहा रखा, घर के आंगन में, कितने दिनों तक शेरोजा ने चड़िया की अच्छी देखभाल की, के आपके अनुसार हमें पक्षियों को पिंजरे में कैत करना चाहिए, चलिए बच्चो, इस प्रश्न का उत्तर आप स्वयम देंगे, अगला अभ्यास है, सही विकल पर सही का चिन लगाओ, शेरोजा के चाचा ने क्या उफार दिया, पिंजरा, चड़िया की आवास किसे पस शेरोजा को, शेरोजा पिंजरे को छोड़ कर कहा चला गया था, खाना खाने, चलिए आगे चलते हैं, सुबह होने पर शेरोजा ने देखा कि पिंजरे में चिडिया, पीट के बल, लेटी हुई है, जनम दिन के अफसर पर चाचा जी ने पिंजरा दिया, चिडिया पकड़ कर तुम क्या करोगे, उन्हें दाना पानी दूँगा और रोजाना पिंजरे की सफाई करूँगा, शेरोजा की उपस्तिती के कारण कोई चिडिया नहीं आई, शेरोजा के लिए एक बड़ा सदमा था, अब अगला है सही पर गोला बनाओ, शेरोजा को जनम दिन पर धेर सा अरे क्या मिले उफास या उफार, उफार मिले, शेरोजा घर से कुछ दाने ले आया, शेरोजा को भूक लगी थी, तीसरे दिन से चिडिया में शेरोजा की दिल्चस्पी कम हो गई, चिडिया की मौत ने शेरोजा को कई रातों तक सोने नहीं दिया, किस ने किस से कहा, चाचा जी ने कितना सुन्दर उपहार दिया है, शेरोजाने मा से, अरे यह खेलने की वस्तु नहीं है, माने शेरोजा से, वे मीठे सुरों में मुझे गाना सुनाएंगी, यह किसने कहा था? शेरोजा ने मा से तुम चिडिया की देख भाल नहीं कर रहे हो माने शेरोजा से अब कुछ नहीं हो सकता जो होना था वह हो चुका ये भी कहा था माने शेरोजा से तो चलिए निम्न लिखित प्रशनों के उत्तर लिखो शेरोजा को किस अफसर पर धेर सारे उफार मिले शेरोजा को उसके जनम दिन पर धेर सारे उफार मिले पिंजरा पाकर शेरोजा प्रसन क्यों था पिंजरा पाकर शेरोजा इसी लिए प्रसन था कि अब वह धेर सारी चिडिया पकड सकता था जब शेरोजा से माने चिडिया पकड़ने की वज़ा पूछी तो उसने क्या उत्तर दिया? जब शेरोजा से माने चिडिया पकड़ने की वज़ा पूची तो शेरोजा ने कहा कि उसे चिडिया की आवाज बहुत पसंद है उसे बहुत अच्छा लगेगा जब वे उसे मीठे मीठे स्वर में गाना सुनाएंगी चिडिया को फसाने के लिए शेरोजा ने क्या किया चिडिया को फसाने के लिए शेरोजा ने चाचा जी ने जो सुझाव दिये थे उनके अनुसार पिंजरे को घर के आंगन में रख दिया और उसमें कुछ दाने बिखेर दिये और चिडिया के आने की प्रतिक्षा करने लगा पिंजरे का दर्वाजा खुला देखकर माने क्या कहा? शेरोजा पिंजरे का दर्वाजा बंद कर दो वरना चिडिया उड़ जाएगी और उसे चोट भी लग सकती है शेरोजा कई रातों तक सो क्यों नहीं पाया? जैसे ही शेरोजा रात को सोने की कोशिश करता था उसे पिंजरे में फड़फडाती चिडिया दिखाई देती थी चिडिया की मौत शेरोजा के लिए एक बहुत बड़ा सदमा था शेरोजा को क्या सबक मिला? शेरोजा को उस उपहार के बदले यह सबक मिला कि आजादी हर जीव को प्यारी होती है पशु हो पक्षी हो या मानव जाती हो आजादी पर सबका अधिकार है हमें किसी को भी कैद करके नहीं रखना चाहिए तो आशा करती हूँ बच्चों कि अब आपको ये पाठ अच्छे से समझ में आ गया होगा आभार मिलते हैं नए पाठ के साथ